कर्ज क्या होता है? जब कोई व्यक्ति अपनी जरूरतों को पूरा करने के लिए किसी संस्था या बैंक से पैसा उधार लेता है तो उसे Loan या कर्ज कहते हैं। डिजिटल प्रगति ने पहले की तुलना में आरण के लिए चयन करना बहुत आसान बना दिया है। किसी को फोन लेना हो या कार लेनी हो या फिर अपना घर खरीदना हो, सभी तरह की जरूरतों के लिए Loan या कर्ज आसानी से मिल जाता है। Credit Card से कर्ज लेना और भी आसान हो गया है। इस तरह Loan मिलने में आसानी होने से जहां एक तरफ लोगों को इसका काफी फायदा मिला है, तो वहीं अत्यधिक खर्च के कारण कई लोग कर्ज के जाल में फंसते जा रहे हैं। इस प्रकार उन्हें कई समस्याओं का सामना करना पड़ता है और उनके जीवन की गुणवत्ता भी प्रभावित होती है। इस लेख में हम आपको वो सात तरीके बताएंगे जिनको अपनाकर आप कर्ज के गहरे अंधकूप में फंसने से बच जाएंगे। कर्ज का जाल, जी का झंझाल। कई लोग कर्ज तो ले लेते हैं, लेकिन अपनी जरूरत से ज्यादा कर्ज लेने की वजह से उसे चुकाना मुश्किल हो जाता है। पुराने कर्ज को न चुका पाने और आमदनी में बढ़ोतरी न होने की वजह से पुराने कर्ज को चुकाने के लिए फिर नया कर लेना पड़ता है, ताकि जितना हो सके बैंक की पेनल्टी से बचा जा सके। जैसे जैसे कर्ज की रकम बढ़ाती है, इंसान की टेंशन भी बढ़ाती जाती है और कर्ज का जाल जी का झंझाल बन जाता है। समय के साथ आप एक ऐसी स्थिति में फंस जाते हैं जहां कर्ज नियंत्रण से बाहर हो जाता है। अंततः यह वित्तीय दायित्व से परे एक तनाव बन जाता है। कर्ज खत्म करने के सबसे बेहतर सात तरीके। एक, ज्यादा ब्याज वाला कर्ज जल्दी चुकाएं। किसी बैंक से लिए गए उस कर्ज पर सबसे ज्यादा ध्यान दें जिन पर आप सबसे ज्यादा ब्याज दे रहे हैं, जैसे कि Credit Card से लिया गया कर्ज या Personal Loan वगैरह। इस तरह के Loan को सबसे पहले चुकाना चाहिए। इन्हें चुकाने के लिए एक रणनीति बनाएं और तय करें कि उसके मुताबिक कर्ज चुकाना है। जैसे यह पक्का करें आप हर महीने ज्यादा से ज्यादा रकम जमा करें ताकि Loan की कुल रकम कम हो और ब्याज कम रकम पर लगे, जिसके फलस्वरूप Loan जल्द से जल्द चुकाया जा सके। ऐसा करने के लिए आप अन्य Loan में दी जा रही रकम में से कटौती करके इन खास तरह के Loan को चुकाने में लगा सकते हैं। कोशिश करें कि एक साथ ज्यादा रकम जमा कराएं ताकि Loan की वास्तविक रकम कम हो जाए और उसे आसानी और कम समय में चुकाया जा सके। एक, आमदनी बढ़े तो चुकौती भी बढ़ाएं। अगर आप तेजी से कर्ज उतारना चाहते हैं तो आमदनी बढ़ने पर अपनी Loan की किश्त की रकम बढ़ा दें। इसे आप Loan की ज्यादा रकम चुका पाएंगे। मान लीजिए आपकी आय में आठ प्रतिशत की वृद्धि होती है तो आप अपनी ईएमआई में पांच प्रतिशत की वृद्धि कर सकते हैं। इस तरह ईएमआई में पांच प्रतिशत की वृद्धि करके आप 20 साल के Loan को केवल 12 वर्षों में समाप्त कर सकते हैं, जिससे आप ब्याज शुल्क में एक बड़ी राशि की बचत कर सकते हैं। दो, ऋण समेकन, Debt Consolidation.
अपनाएँ। ऋण समेकन आपकी वित्तीय स्थिति को बेहतर बनाने का सबसे अच्छा तरीका है। अगर आप पर कई ज्यादा ब्याज वाले ऋण या Credit Card की रकम शेष हैं तो आप धीरे धीरे वित्तीय गड़बड़ी की ओर बढ़ रहे हैं। इसलिए सभी कर्जों से मुक्त होने के लिए कम ब्याज वाला Personal Loan लेना एक बहुत ही बेहतर तरीका है। Personal Loan आपकी सभी बकाया राशि को चुकाने में मदद करता है और आप हर महीने जो अलग अलग किश्तें चुकाते हैं, उसकी जगह Personal Loan लेने से महीने में सिर्फ एक किश्त चुकानी पड़ी। निवेश किए गए पैसे से कर्ज चुकाएँ। आपके पास निवेश किया हुआ जो भी पैसा है, उससे कर्ज चुकाने में फायदा मिल सकता है। अगर आप कर्ज चुकाने में मुश्किल का सामना कर रहे हैं तो आप अपनी जीवन बीमा पॉलिसी या एफडी वगैरह का इस्तेमाल कर्ज चुकाने में कर सकते हैं। जीवन बीमा और पीपीएफ जैसे निवेश के तरीके आपके कर्ज से राहत दिलाने में मदद कर सकते हैं। जीवन शैली में बदलाव करें। अक्सर यह देखा जाता है कि कर्ज का अत्यधिक बोझ असंगठित जीवन शैली का परिणाम होता है। लोग उन चीजों को खरीदने के लिए खर्च करते रहते हैं जो अस्थायी खुशी के लिए होती हैं और लंबी अवधि में वे कर्ज का पहाड़ बना लेते हैं। जीवन शैली में सुधार और खर्चों को कम करने से आप इस समस्या से निजात पा सकते हैं। गैर जरूरी खर्चों जैसे महंगे प्रोडक्ट खरीदना, घूमने फिरने और वीकेंड पार्टियों में पैसे खर्च करना वगैरह में कटौती करके कर्ज के जाल से बाहर निकला जा सकता है। कर्ज लेने से पहले बैंक और ब्याज का ध्यान रखें। गलत ऋण देने वाली संस्था का चयन भी एक कारक है जो ऋणों के बोझ को बढ़ाता है। लोग अक्सर संगठन ऋण के संबंध में उनकी नीतियों और ब्याज दरों जैसे महत्वपूर्ण बिंदुओं का मूल्यांकन करने से बचते हैं। अगर Loan लेने से पहले इन चीजों का ध्यान रखा जाए तो काफी हद तक कर्ज के जाल में फंसने से बचा जा सकता है, क्योंकि अगर किसी बैंक से सही शर्तों पर कम समय के लिए कम ब्याज दर पर कर्ज मिल जाए तो उसे चुकाने में आसानी होती है। अप्रत्याशित और आवश्यक खर्चों को प्रबंधित करने के लिए ऋण एक सहायक उपकरण है। हालाँकि आपको कर्ज के जरिए फालतू चीजों पर खर्च करने से हमेशा बचना चाहिए। ऊपर बताए गए तरीकों को अपनाकर आप अपने कर्ज तेजी से चुका सकते हैं। ऐसा करना आपके लिए जरूरी भी है, क्योंकि जितनी तेजी से आप अपने कर्जों को चुकाते हैं, उतनी तेजी से आप जिंदगी की मुश्किलों से बचते हैं और एक खुशहाल जिंदगी की ओर आगे।